गंजापती लेकिन रमेश के बाल उगने का नाम ही नहीं ले रहे थे बेटा सरकारी नल का अगर तुम पानी अपनी खोपड़ी पर लगाओगे तो तुम्हारे बाल तस दिन के अंदर आ जाएंगे सरकारी नल के पानी में ऐसा क्या होता है सिर्फ सरकारी नल के पानी से काम नहीं चलेगा उसके साथ तुम्हें अद्रक को भी अपनी खोपड़ी पर लगाना होगा और फिर उस सरकारी नल के नीचे जाकर अपना सिर्ध होना होगा देखना दस दिन में तुम्हारे बाल उगने लगेंगे रमेश पिसे हुए अद्रक का चुर्ण सिर पर लगा लेता है और सरकारी नल के नीचे बैठ कर नहने लगता है बहुत सारे बच्चे वहाँ पर आ जाते हैं और रमेश का मजाक उड़ाने लगते हैं अरे गन्जा शैंपू लगाएगा कहां और बाल धोईगा कहां बढ़ाता देख रमेश दुखी मन से घर को चला जाता है मा सरोच जब रमेश को उड़ास देखती है तो कहती है बेटा ऐसे उड़ास मत रहो ऐसे उड़ास रहोगे तो जिन्दगी में आगे कैसे बढ़ पाओगे आगे मैं बढ़ तो रहा हूँ लेकिन मेरे बाल होते तो शायद और भी आगे बढ़ जाता रमेश स्कूल पहुँच जाता है स्कूल के सभी बच्चों का आज लास्ट दिन है क्योंकि आज सभी का रिजल्ट आने वाला है सभी बच्चे जोर जोर से ताली बजाने लगे एक लड़का जोर से कहता है सभी बच्चे हसने लगते हैं रमेश रिजल्ट देखकर उदास मन से अपने घर आ जाता है और अपनी मा से कहता है मा मा मैं पास हो गया हूँ मास्टर जी ने कहा है या तो तुम बड़े कॉलेज में पढ़ लो अगर पढ़ाई में मनना लगे तो किसी कंपनी में जाकर नौकरी कर सकते हो बेटा अभी पढ़ ले तेरी पढ़ने की उम्र है नौकरी बाद में कर लेना नहीं मा मुझे नहीं पढ़ना यहाँ पर तो बच्चे मेरा इतना मजाक उड़ाते हैं कल को बड़े कॉलेज में जाऊंगा तो बड़े बच्चे उड़ाएंगे इसलिए मैं नौकरी करने जाऊंगा मुझे पैसा कमाना है सरूच रमीश को बहुत समझाती है बेटा पढ़ ले नौकरी बाद में कर लेना लेकिन रमीश नहीं मानता रमीश घर से बाहर चला जाता है और अपने दोस्तों से मिलने लगता है सभी दोस्तों को रमीश इखटा करके कहता है पढ़ाई करके तो मुझे कुछ फाइदा नहीं लग रहा हमें सरकारी नौकरी भी नहीं करनी है इससे अच्छा हम शहर में जाकर प्राइवेट कमपनी में कहीं नौकरी कर ले तो अच्छा रहेगा बात तो तेरी सही है हाँ यार सरकारी नौकरी में भी अब कुछ नहीं रखा है अब तो बस सरकारी और प्राइवेट नौकरी एक जैसी हो गई है चलो आज शाम को ही शहर के लिए चलते है रमेश घर आकर अपनी मा को सब बताता है और शाम को ही रमेश, पिंकु, महिश नौकरी के लिए शहर चले जाते है वहाँ उनकी कंपनी में नौकरी लग जाती है तीनों जब काम करके घर आते है तो पिंकु कहता है यार काम करते करते ठकान होने लगी है, क्यों न टेलिविजन ही देख ले? हो, क्यों नहीं? महिश टीवी ओन कर देता है, टीवी में एक न्यूस एंकर बाल उगाने का एड़ दे रही थी 15 दिनों में बाल उगाए, मात्र 15 दिन में, भारत के देड़ हजार लोगों के 15 दिन में हमारी दवाई से बाल उग गए है क्या आप भी अपने दोस्तों के सामने लजजित होते हैं? आपका कोई दोस नहीं बनता? आपके बालों की वज़े से आपको बार बार बेजज़ती सहन करनी पड़ती है तो हमारी दवाई मंगाईए और अपने बाल उगाईए टीवी में जहां तहां के लोग उस दवाई का डावा कर रहे थे कि हमारे बाल उग गए है रमेश को दवाई को देखकर दवाई मंगवाने की इच्छा होती है क्यों रमेश? दवाई नहीं मंगवाएगा क्या? यार इच्छा तो है मंगवाने की, क्या करें? अरे जब इतना सब ट्राइ कर लिया है जिंदगी में तो एक बार और सही हो सकता है इस दवाई से तेरे बाल आ जाए सोच अगर बाल आ जाए तो जब तु गाव में जाएगा तेरी मा कितनी खुश हो जाएगी और वो सब लड़कियां जो तुझे इग्नोर करती थी वह भी तुछ पर मर मिटेगी वो तो छोड़ यार तेरी क्रश सपना वो तो भाई साब तुछ पर फिदाई हो जाएगी रमेश दोस्तों की बाती सुनकर खुश हो जाता है ये सब छोड़ो यार पहले बाल आने तो दो क्यों सपना दिखा रहे हो ठीक है तुँ सपने मत देख दवाई मंगवा रमेश उस टीवी स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर फोन लगा देता है और दवाई मंगवाने के लिए पैसे भर देता है अगले दिन रमेश अप कंपनी में काम करके अपने कमरे पर शाम को घर आता है तो दवाई देने वाला व्यक्ति वहाँ पर खड़ा होता है रमेश उस व्यक्ति से दवाई ले लेता है और तीनों दोस्त कमरे में बैट कर दवाई की दिब्बे को खोलते है दिब्बे में दवाई, तेल और एक कंगा रखा हुआ होता है ये कंगा किस काम के लिए है? अरे जब तेरे बाल बड़े हो जाएंगे तब भी तु सिर पर हाती फिराएगा फिर तो कंगे से ही बाल बनाने पड़ेंगे रमेश दोस्तों की बात सुनकर खुश हो जाता है और धवाई लगाना शुरू कर देता है रमेश चार दिन बात देखता है सिर पर जो बचे कुछे बाल थे वो भी उड़ गए थे करने क्या चले थे और क्या हो गया? ये तो काम बहुत बेकार हो गया, अब क्या होगा? कोई बात नहीं, रमेश हमारा दोस्त है, हम इसे दुखी नहीं होने देंगे महेश, पिंकु और रमेश एक बड़ी होस्पिटल में जाते हैं और डॉक्टर से बातशीत करते हैं डॉक्टर सहाब, दुनिया में ऐसा कोई नुस्खा नहीं, ऐसी कोई दवाई नहीं है जो मैंने ना लगाई हो, लेकिन मेरे बाला ही नहीं रहे, मैं क्या करूँ? कोई बात नहीं, नकली बाल लगवा लो, दिखने में बिलकुल आपके सर के बाल जैसे ही लगेंगे, लेकिन कोई पकड़ कर खीच ना दे ठीक है डॉक्टर सहाब डॉक्टर रमेश के सिर का नाप लेकर बाल तयार कर देता है, अगले दिन रमेश बाल लगवा कर ओफिस जाता है सभी रमेश को दीख कर हैरान हो जाते है, कि ऐसी कौन सी दवाई है? रमेश सभी को टीवी पर आने वाली दवाई के बारे में बता देता है, जिससे उसके रातो रात बाल उगाए रमेश जब गाव जाता है, सभी गाव वाली हैरान हो जाते है रमेश की मा रमेश का विवाख कोमल नामकीक लड़की से करा देती है कोमल को गंजे लड़के बिलकुल भी पसंद नहीं थे ये बात कोमल को पता नहीं थी कि रमेश गंजा है और उसने नकली बाल लगवाए है लेकिन जब कुछ दिनों बात रमेश काम के लिए कोमल को घर छोड़कर शहर चला जाता है तब एक बुढ़ी औरत रमेश के घर आकर रमेश की सारी सच्चाई कोमल को बता देती है पता नहीं पहले तो ये गंजा था लेकिन मेरा पोता भी इसी के साथ काम करता है वो कह रहा था अपने सरपन नकली बाल लगवाए है इसने ये आप क्या कह रही है? मुझे तो गंजे आदमी बिल्कुल भी पसंद नहीं कोमल कुस्से में लाल हो जाती है और फोन पर रमेश से घर आने के लिए कहती है रमेश घर आ जाता है दोनों में जगड़ा शुरू हो जाता है कोमल रमेश के बाल पकड़कर खीच देती है और रमेश के बाल एक साथ उखड़कर कोमल के हाथ में आ जाते है पागल हो क्या? तुमने मेरे बाल क्यों खीचे? जब तुम पहले ही गंजे हो तो इसमें बाल उखड़ने के बात कहां से आ गई? तुम्हें पता है? मुझे गंजे रड़कों से बहुत नफरत है मुझे नहीं रहे न तुम्हारे साथ? मैं जा रही हूँ कोमल रमेश को छोड़कर अपने घर चली जाती है कोमल को गाउं की सारी औरते समझाती है कोमल ये बात तो तेरी बहुत गलत है सिर पर बाल होना जरूरी नहीं बुढ़ापे में भी तो बाल उड़ जाते है तुझे पता है? आज कलके लड़के कितनी गंदी आदतों में पड़ गये है अरे जिससे हमने तेरी शादी कराई है वो तो कुछ खाता पीता भी नहीं है तु अपने भाईया को देख ले तरी भाभी को कितना मारता है तुझे तो आज तक रमेश ने हाथ भी नहीं लगाया मैं पती के हाथों रोज बिट जाऊंगी लेकिन मुझे अपने पती के सिर पर बाल चाहिए तो चाहिए मैं गंजे आदमी के साथ नहीं रह सकती उधर रमेश अपने कमपनी में काम कर रहा था रमेश देखता है कि एक छोटी बच्ची केमिकल के टैंक में गिर जाती है कोई भी उस केमिकल भरे टैंक में जाकर लड़की को बाहर निकालने के लिए तयार नहीं होता क्योंकि केमिकल के टैंक में जानी से बालों के खराब हो जाने का डर था मेरे सिर पर बाल वैसे भी नहीं है कोमल भी छोड़कर चली गई है अब वह वापस आने वाली भी नहीं शरीर के बालों का भी क्या फाइदा इससे अच्छा इस लड़की को ही बचा लू तो इसे नई जिन्दगी मिल जाएगी रमेश लड़की को बचा लेता है बाल में पता चलता है कि वो लड़की कंपनी के चेर्मेन की पोती थी तुमने बहुत अच्छा किया यह मेरी कलोती पोती है इसे अगर कुछ हो जाता तो मैं कभी भी अपने आपको माफ नहीं कर पाता आज से तुम इस फैक्टरी के मैनेजर और सारा कारोबार अपसे तुम ही देखोगे मुझे बस हफते में एक बार फैक्टरी का लेखा जोका दिखा दिया करना ठीक है सर ये बात जब कुमल को पता लगती है तो उसे अपनी गलती का एहसास होता है कि उसने किसे छोड़ दिया है कुमल समझ चुकी थी कि बालो का होना जरूरी नहीं अच्छे व्यवहार का होना जरूरी है इसलिए कोमल वापस रमेश के घर आ जाती है अपनी गलती मानती है और खुशी-खुशी रमेश के साथ रहने लगती है कोमल पहले तो मेरे शरीर पर भी बाल थे लेकिन अब वो भी चले गए अब तो तुम मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं करोगी नहीं, आज मेरी समझ में आ गया है बालो का होना जरूरी नहीं वेक्ति के अंदर अच्छे संसकार होना जरूरी है उसके विचार सुन्दर होने चाहिए क्योंकि तन के सुन्दरता का कोई भरोसा नहीं जब गाव में ये बात सबको पता चली तो सभी बहुत शर्मिंदा हुए और रमेश का मजाग उड़ाना बंद कर दिया